तो दोस्तों welcome है आप लोग का मेरी एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर ना मैं बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर ना हम लोग ना मास्टर याओ का जो बैकग्राउंड है ना उसके बारे में भी थोड़ा बहुत बात करेंगे। और इसके अलावा ना आप लोग के जितने भी जो मास्टर याओ से रिलेटेड क्वेश्चन है ना उन सब का भी आज की इस वीडियो के अंदर मैं आंसर कर दूंगा। लेकिन आप लोग को एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बता दूँ दोस्तों, आगे आने वाले कुछ दिनों के अंदर ना मैं ना मास्टर याओ का जो बैकग्राउंड है ना उसके ऊपर एक डिटेल से वीडियो ही बनाऊंगा, जिसके अंदर मैं आप लोग को बिल्कुल डिटेल से बताऊंगा जो हांग फेंग है वो किस तरीके से धोखा देता है और उस वक्त ना मास्टर याओ के साथ कौन कौन होता है, और ये सब कुछ ना मैं Novel base पे बताऊंगा। और आप लोग को ना ये सब कुछ ना btth के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सब स्टोरी ना हम लोग को ना जो मास्टर याओ का जो अपना novel है ना उसके अंदर देखने को मिलेगी। मुझे पता है कि जो btth है उसके अंदर ये सब कुछ बताया गया, मगर ये सब कुछ ना बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट फॉर्म में बताया गया है और ये भी नहीं बताया गया मास्टर याओ ने ना आखिरकार जो हांग फेंग है उसके लिए क्या क्या सेक्रीफाइस किया है। जी फिर ना मास्टर याओ को बहुत ही ज़्यादा दुख होता है जब ना हांग फेंग ना मास्टर याओ को धोखा देता है, क्योंकि मास्टर याओ ने ना अपनी लाइफ की ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें ना हांग फेंग के लिए सेक्रीफाइस की होती है, मगर जो हांग फेंग होता है वो तो एक नंबर का कमीना बंदा होता है, वो एंड में मास्टर याओ को ही पकड़ के लुढ़का देता है। तो दोस्तों आने वाली जो वीडियो होगी ना उसके अंदर मैं ये सब पूरे डिटेल से बताऊंगा। तो दोस्तों पहले ना मैं आप लोग के जितने भी जो क्वेश्चन है ना उन सब के आंसर कर दूं, बाद में ना मैं ना थोड़ा बहुत ना मास्टर याओ के बैकग्राउंड के बारे में ही बताऊंगा। लेकिन एक बात याद रखना, मैं थोड़ा बहुत ही बताऊंगा, ज़्यादा नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करूँ जो ये वीडियो ये ना छोटी बनाऊँ। और बात रह गई जेड एन एफ टी की, उसकी जो वीडियो वो ना कल तक आ जाएगी। तो दोस्तों बहुत से जो लोग थे ना वो ना मुझसे ये पूछे थे कि यार जब मास्टर याओ मरता है तो इसका जो फाइनल लेवल होता है वो क्या होता है। तो दोस्तों जब मास्टर याओ मरते हैं तो उनका जो फाइनल लेवल होता है वो ना do full level पर होता है, मगर इसका जो पावर लेवल होता है वो और भी ज़्यादा का होता है, यानी do full level का वॉरियर तो मास्टर ऐसे ही बैठे बैठे ही मार देते हैं और उसका जो पावर लेवल होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। लेकिन जो हमें बताया गया ना मास्टर याओ का फाइनल लेवल मरने से पहले वो do full नहीं बताया गया है। हांग फेंग जब मास्टर याओ को धोखा दे के मारते हैं ना उससे पहले ना एक बंदा मास्टर याओ से फाइट कर रहा होता है, उसका नाम ना मुगु होता है, और इसका भी जो फाइनल लेवल होता है ये ना मास्टर याओ के बराबर होता है, यानी इसका भी जो लेवल होता है वो ना डो फुल होता है। मगर फिर भी जो मास्टर याओ होता है इसको पकड़ के चुटकियों में पीट देते हैं और मार मार के इसकी हालत बहुत ही ज़्यादा खराब कर देते हैं। वो जो कमीना हांग फेंग होता है वो मास्टर याओ को मारते हैं, ये थोड़ी मारते हैं। इसके बाद अगला सवाल ये भी था, जो ज़ाओयान होता है वो ना एंड में ना जो हांग फेंग की जो स्पीड होती है उसको ना मास्टर याओ को दे देता है, तो मास्टर याओ फिर हांग फेंग की स्पीड का क्या करते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मैं सच बताऊँ ना और अपनी तरफ से कोई भी चीज़ ना बताऊँ तो ना जो हांग फेंग की जो स्पीड है वो ना मास्टर याओ के पास होती है, और हमें novel के अंदर ये नहीं बताया जाता कि इसके साथ क्या होता है। यहाँ तक कि हमें novel के अंदर ये भी नहीं बताया जाता कि हांग फेंग की स्पीड के साथ मास्टर याओ करते क्या है, क्योंकि novel के अंदर ना इस बारे में कोई भी डिटेल नहीं दी गई। मगर अगर मैं अपनी तरफ से बताऊँ ना तो मुझे ही लगता है कि मास्टर याओ हांग फेंग को मारेंगे। हाँ ये हो सकता है कि जो मास्टर याओ है वो हांग फेंग को हमेशा हमेशा के लिए कैद कर दे और उसकी जो स्पीड है उसको फील कर दे पकड़ के। और इसके अलावा एक लोगों के पास बहुत ही बड़ी वाली कंफ्यूजन है, उन ज़्यादातर लोगों को लगता है कि जो हांग फेंग है उसके पास ना पूरा का पूरा ना आधा फ्लेम मंत्र है। तो दोस्तों फ्लेम मंत्र तो हांग फेंग के पास आधा ही है, मगर जो हांग फेंग को जो फ्लेम मंत्र।
का जो पार्ट मिला है वो ना लोअर पार्ट मिला है, यानी जो बेसिक्स है वो मिली है, आगे की जो पावरफुल टेक्निक्स है वो नहीं मिली। यानी फ्लेम मंत्रा की ना कई सारे पार्ट्स है, इस वजह से ना हांग फेंग को सबसे ज़्यादा लोअर वाला पार्ट मिला है। इस वजह से जो हांग फेंग है वो ना दो दो फ्लेमों को ना अपनी बॉडी के अंदर नहीं रख सकता, मगर फिर भी जो हांग फेंग है उसका जो फ्लेम पे जो कंट्रोल है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है ट्रेनिंग करने के बाद, और ये सब ना फ्लेम मंत्रा की वजह से ही होता है। इसके अलावा ना एक और ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल था यार, ये जो मास्टर याओ है इसकी जवानी के वक्त कितनी गर्लफ्रेंड्स थी? तो दोस्तों जब मास्टर याओ जवान थे ना तब ये बहुत ही ज़्यादा हैंडसम थे। आप लोगों ने इनकी जो पिक्चर है वो तो देख ही ली होगी जो वाइट बालों वाली है, तो कितने कमाल के लग रहे हैं उसमें। उस वक्त भी मास्टर याओ बिल्कुल ऐसे थे और इनके पीछे कई सारी लड़कियां लगी हुई थी। इस टाइम ना मैं आप लोग को एक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बताऊँ, आप लोग ज़ाओयान को ठरकी ठरकी तो बोलते हो, असल में ना वो किसी लड़की के पीछे नहीं है बल्कि उसके पीछे बहुत सारी लड़कियां लगी हुई हैं। क्योंकि ये बात आप लोग चाहे मानो या ना मानो, ज़ाओयान की पर्सनैलिटी तो है और वो दिखता भी बड़ा कमाल का है, इस वजह से उसके पीछे कई सारी लड़कियां हैं और ऐसे ही मास्टर याओ के पीछे बहुत सारी लड़कियां हुआ करती थी। मगर उनमें फिर जो दो लड़कियां थी ना उनके मामले में ना जो मास्टर याओ थे वो बहुत ही ज़्यादा सीरियस थे। अगर मास्टर याओ जिंदा होते ना तब वो पक्का ना ज़ाओयान की तरफ दो ही शादियां हर सूरत में करते। एक तो वान ये थी जो इस टाइम भी जिंदा और कुछ ही एपिसोड्स में भी आप लोग को देखने को मिल जाएगी, और जो दूसरी थी वो ना जो फ्लावर फैक्टर उसकी जो एंसेस्टर थी ना वही थी। उस वक्त ना फ्लावर फैक्टर की जो एंसेस्टर थी वो जवान थी और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हुआ करती थी, और जो मास्टर याओ है और वो दोनों है ना आपस में लवर भी हुआ करते थे। मगर जब मास्टर याओ मर जाते हैं तो उसके कुछ अर्से बाद ना वो भी बीमार हो जाती है और वो भी बीमारी से मर जाती है। और जब मास्टर याओ की बॉडी पूरे तरीके से रिवाइव हो जाती है और वो वापस आते हैं ना तो वो जो फ्लावर क्लैन की जो एंसेस्टर थी वो पहले की ही मर चुकी होती है। और जो novel होते हैं ना उसके अंदर ना जो मास्टर याओ होते हैं उसकी कब्र पे भी जाते हैं। इसके बाद एक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल था यार, जिस रिंग के अंदर मास्टर याओ होते हैं क्या वो ज़ाओयान की मदर को सबसे पहले मिलती है? तो दोस्तों नहीं, वो जो रिंग होती है वो ना ज़ाओयान की मदर को नहीं मिलती बल्कि उसकी मदर की मदर की मदर को मिलती है, यानी ये बहुत ही ज़्यादा पुरानी चली हुई आ रही होती है, यानी जनरेशन टू जनरेशन चल के आ रही होती है। और एंड में ना ज़ाओयान की मदर के पास आती है और फिर जो ज़ाओयान की जो मदर होती है वो ना ज़ाओयान को पकड़वा देती है वो रिंग। तो दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं मास्टर याओ का जो बैकग्राउंड है उसके बारे में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने पहले ही कहा था इसके ऊपर मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा, बिल्कुल थोड़ी बहुत ही बात करूंगा। तो दोस्तों मास्टर याओ के बैकग्राउंड से रिलेटेड ये सवाल बहुत ही बार पूछा गया था, यार मरने से पहले मास्टर याओ का जो अल्केमिस्ट लेवल था वो क्या था? तो दोस्तों उस वक्त भी मरने से पहले ही मास्टर याओ का जो अल्केमिस्ट लेवल था वो ना टायर एट पे था, क्योंकि मास्टर याओ ना सबसे ज़्यादा एक्सपर्ट अल्केमिस्ट के अंदर ही थे वो। लेकिन उस वक्त ना जो मास्टर याओ थे ना वो ना टायर एट की पीक पर नहीं थे, यानी जो टायर नाइन की पिल है ना उसको रिफाइन नहीं कर सकते थे। अब जो btth का जब novel एंड होते हैं ना इसके अंदर ना मास्टर याओ और टायर नाइन तक की पिल को भी रिफाइन कर पाते हैं। अब अगला सवाल ये भी था कि यार ये जब मास्टर याओ को ना हांग फेंग मार रहा था तब उस वक्त ना फैंग हुआ फुनसे कहा था। तो दोस्तों मैं आप लोग को पहले ही बता दूं, वैसे तो आप लोग का ये जो डाउट है बिल्कुल सही भी है, क्योंकि उस वक्त जो मास्टर याओ थे वो ना फॉलिंग स्टार पवेलियन के लीडर भी हुआ करते थे, मगर उस वक्त ये जो सारे लोग थे ये कहाँ थे? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मास्टर याओ ना हांग फेंग को ना ट्रेनिंग करवाने के लिए ना एक माउंटेन के अंदर लेकर जाते हैं और वहाँ पे एक छोटी सी हाट होती है, उसके अंदर ना मास्टर याओ ना हांग फेंग को ट्रेनिंग करवा रहे होते हैं और उसको एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा अल्केमिस्ट बना रहे होते हैं। इस वजह से ना वहाँ पे और कोई भी नहीं होता। और जाहिर सी बात है मास्टर याओ का जो पावर लेवल होता है वो ना do full level पर होता है, तो मास्टर याओ को कोई वेट खिलाफ सिक्योरिटी की भी जरूरत नहीं होती, इस वजह से ना ये लोग ना मास्टर याओ को हांग फेंग के साथ जाने देते हैं। वैसे तो उनको ये भी पता होता है हांग फेंग उसका स्टूडेंट है, किसी को भी नहीं पता होता वो इतना बड़ा कमीना स्टूडेंट निकलेगा। और फिर इसी चीज़ का फ़ायदा उठा के ना जो हांग फेंग होता है वो ना मोगू को वहाँ पे बुला लेता है। मगर जो मोगू होता है वो तो मास्टर याओ से बहुत ही बुरे तरीके से पिट जाता है। मगर जो हांग फेंग होता है उसके पास ना एक ना पॉइजनस स्वॉर्ड भी होती है, जिस वजह से ना वो ना मास्टर याओ को बहुत ही ज़्यादा आसानी से मार देता है। और जब मास्टर याओ मरते हैं ना तो उनके हाथों में दो अंगूठियाँ होती हैं। एक वो अंगूठी होती है जो ना मास्टर याओ की बहुत ही ज़्यादा मेन होती है, जिसके अंदर मास्टर याओ ना अपनी जो स्पीड होती है जल्दी से उसको डाल देते हैं और वहाँ से खिसक लेते हैं। और जो दूसरी अंगूठी होती है उसके अंदर ना जो हाफ फ्लेम मंत्र होता है वो पड़ा होता है, यानी जो लोअर क्लास का जो फ्लेम मंत्र होता है वो पड़ा होता है। और जो हांग फेंग होता है उसके हाथ वही लग पाती है, जो बड़ी मेन वाली अंगूठी होती है वो निकल जाती है। जिस तरफ जो हांग फेंग होता है उस वक्त बहुत ही ज़्यादा बुखला भी जाता है। और ये सब कोई novel है मुझे ना जो मास्टर याओ का novel है उससे ही मिली है। वैसे तो इसके अंदर और भी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को दे सकता हूँ, मगर ये सब कुछ ना मैं भी आप लोग को नहीं दूंगा, वरना आप लोग का सारा मज़ा खराब हो जाएगा। और जो मैं वो वाली वीडियो बनाऊंगा ना जिसके अंदर मैं मास्टर याओ की सारी डिटेल भी दूंगा और सब कुछ बताऊंगा, उसके अंदर मैं आप लोगों को ना बहुत कुछ बताऊंगा। यहाँ तक कि ये भी बताऊंगा ज़ाओयान की जो मदर है उसके पास ये रिंग कहाँ से आई है। और इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें बताऊंगा कि वो जो रिंग है आखिरकार कहाँ कहाँ गई थी। और ये जो वीडियो है ना, ये वीडियो भी आप लोग को एक ही हफ्ते के अंदर अंदर देखने को मिल जाएगी, इसलिए आप लोग को इसका वेट करना होगा। मगर अगर आप लोग को अभी तक ये वाली जो वीडियो ये अच्छी लगे तो इसको जरूर लाइक कर देना। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि आप लोगों ने ना बहुत से ऐसे सवाल पूछे थे जो मास्टर याओ से रिलेटेड थे और मैं उनके आंसर सही से कर नहीं पा रहा था कमेंट्स के अंदर। इस वजह से मैंने सोचा कि इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो ही बना दूं, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर आराम से ना एक वीडियो बनती थी। मगर आने वाली जो वीडियो होंगे ना मैं उनके अंदर मास्टर याओ के बारे में और भी कई सारी डिटेल दूंगा। और इसके अलावा ये भी बताऊंगा कि जो मास्टर याओ है क्या वो आखिरी में जाके ना वो जो बच्ची हुई उसकी जो गर्लफ्रेंड है, एक ही तो गर्लफ्रेंड सारी बच्ची है ज़ुआन जी, क्या उसके साथ भी शादी करेंगे? क्योंकि मास्टर याओ को जो novel है ना उसके अंदर मास्टर याओ ना वो जो फ्लावर सेक्ट की लीडर होती है उससे भी एक वादा करते हैं और ये जो ज़ुआन जी होती है इससे भी एक वादा करते हैं कि जब वो कभी ना पूरे तरीके से फ्री हो जाएंगे ना तब वो उनके पास ज़रूर आएंगे। और ये ना ऐसे दबा दबा के बातें करते हैं, यानी हम लोगों को ताकि सही समझ ना आए। मगर इस बारे में मैं आप लोगों को आगे जाके बताऊंगा कि आगे जाके जो बच्ची हुई एक ही गर्लफ्रेंड रह गई है मास्टर याओ की ज़ुआन जी क्या इसके साथ शादी होगी। तो दोस्तों आज की जो वीडियो थी वो ना यहीं तक थी। तो दोस्तों अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखना।